हेलो बच्चों, इस वीडियो के अंदर हम neem baba चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स करेंगे। सबसे पहले करेंगे हम let us do these activities before we read. Question one, a tree is useful to us in many ways. Mention some of these uses, write them in the picture given below. तो बच्चों यहाँ पे आपको ना ट्री के यूजेस लिखने हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको पहला यूज दिया गया है, some parts of the trees are used in preparing medicines. तो देखिए बच्चों, ट्रीज के कुछ पार्ट्स ऐसे होते हैं जिनका यूज दवाइयां बनाने के लिए होता है, ठीक है। अब आप सेकंड यूज लिख दोगे, प्रोवाइड्स ऑक्सीजन। ट्रीज हमें क्या प्रोवाइड करते हैं? ऑक्सीजन प्रोवाइड करते हैं। गिव्स फ्रूट्स, फल देते हैं। Habitat for animals and birds. तो देखिए बच्चों, ट्रीज जो हैं वो क्या करते हैं? तो एनिमल्स और बर्ड्स के लिए वो क्या प्रोवाइड करते हैं? हैबिटाट प्रोवाइड करते हैं, मतलब उनके लिए रहने के लिए जगह प्रोवाइड करते हैं। अब सेकंड है, neem is a common tree in our country. Discuss in groups of four and fill column A and B with what you know about the neem tree and what you want to know. तो देखिए बच्चों, कॉलम ए के अंदर आपको वो सारी बातें लिखनी है जो आप नीम ट्री के बारे में जानते हो, ठीक है। और कॉलम बी के अंदर आपको वो सारी बातें लिखनी है जो आप नीम ट्री के बारे में जानना चाहते हो। तो देखिए हम पहले कॉलम वन में सॉरी कॉलम ए में लिखेंगे यूज्ड इन मेडिसिन्स। तो नीम ट्री किस लिए यूज होते हैं? मेडिसिन्स को बनाने के लिए यूज होता है। Used for skin treatment, skin को ठीक करने के लिए। यूज्ड इन सोप, साबुन को बनाने के लिए। इंक्रीजेस इम्यूनिटी। तो देखिए बच्चों, नीम क्या करता है? हमारी जो इम्यूनिटी है, मतलब बीमारियों से लड़ने की जो ताकत है, उसको क्या करता है? बहुत स्ट्रांग बनाता है। अगर हमारी इम्यूनिटी जो है वो स्ट्रांग होगी तो हम बीमारियों से लड़ पाएंगे, ठीक है। अब बी है, यहाँ पे आपको क्या करना है? यहाँ पे आपको नीम ट्री के बारे में वो सारी बातें लिखनी है जो आप जानना चाहते हो। तो आप लिख दो life span of neem tree. तो हम क्या जानना चाहते हैं? हम ये जानना चाहते हैं कि नीम ट्री का लाइफ स्पैन क्या है, वो कितने सालों तक जिंदा रहता है। हाइट ऑफ नीम ट्री, उसकी हाइट क्या होती है। How neem tree grows, वो कैसे उगता है। How neem is used in agriculture, और खेती बाड़ी के लिए नीम का इस्तेमाल कैसे होता है, ठीक है। तो ये सारी बातें हम जानना चाहते हैं। अब हम करेंगे let us discuss. Amber found many facts about the neem tree from Neem Baba. Fill up the fact sheet based on what Neem Baba told her. तो देखिए बच्चों, यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको ये जो फैक्ट शीट दी गई है ना, इसको आपको फिल करना है। तो देखिए कॉमन नेम क्या है? नीम, और किसने दिया है? Given by Iranians. Period of birth वो क्या है? Millions of years ago. Born at, कहाँ पैदा हुए? नॉर्थ इंडिया और म्यांमार। फाउंड इन, कहाँ पाए जाते हैं? Many Asian and African countries. Common name Nimb, Nimba, names given by scientist. तो बच्चों साइंटिस्ट ने क्या क्या नेम दिए थे? देखिए साइंटिस्ट ने दिए थे bitter grace of God, nature's gift to man, cleanliness parting tree, ठीक है, और और कुछ और भी क्या कहते थे, मैजिक ट्री, ठीक है। तो ये सारे नेम्स किसने दिए थे? साइंटिस्ट्स ने दिए थे। अब उसके बाद क्या लिखना है आपको? उसके बाद आपको लिखना है नेम्स गिवन बाय अदर्स। तो दूसरों ने क्या नाम दिए थे? लिम्बा और निमोरी। नेक्स्ट है let us discuss में पेज नंबर अस्सी के questions. First, how is neem useful to farmers? तो जो किसान होते हैं उनके लिए नीम जो है वो कैसे यूजफुल है? तो आप इसका आंसर लिखोगे, neem is useful to farmers because neem seed powder when mixed with water and sprayed on plants stop mosquito breeding in fields and protects crop from other insects. It also prevents locusts from eating the crop. तो देखिए बच्चों, नीम सीड का जो पाउडर होता है, जब हम उसको पानी के साथ मिक्स करके जो प्लांट्स हैं उन पे स्प्रे करते हैं, उन पे छिड़कते हैं, तो क्या होता है कि वो क्या करते हैं, वो मॉस्किटो जो मच्छर होते हैं उनकी ब्रीडिंग को रोक देता है। अब जब उनकी ब्रीडिंग रुक जाती है तो फसल जो है वो बच जाएगी खराब होने से। और ये जो स्प्रे होता है ना बच्चों, ये और भी तरह तरह के इंसेक्ट से प्रोटेक्ट करता है, ठीक है। फिर अब क्या है, एक कुछ इंसेक्ट्स होते हैं लोकस, ओके। अब ये क्या करते हैं, ये क्रॉप को, जो फसल होती है उसको खाने वाले होते हैं। तो नीम ट्री का जो पाउडर है, नीम सीड का जो पाउडर है, वो इससे भी क्रॉप को प्रोटेक्ट करता है। किससे? लोकस्ट से क्रॉप को प्रोटेक्ट करता है। तो बच्चों देखिए, लोकस्ट हम किसे कहते हैं? ग्रास हॉपर को। के अब सेकंड है mention some of the uses of the neem tree. यहाँ पे आपको नीम ट्री के यूजेस बताने हैं। तो देखो आप लिख दो, यूज्ड टू मेक मेडिसिन, दवाइयां बनाने के लिए यूज होता है। Its oil is used to make soap, इसका जो तेल है वो साबुन बनाने के लिए यूज होता है। Neem twigs are used to clean teeth. तो देखिए बच्चों, नीम की जो ट्विग्स होती हैं ना, वो क्या करती हैं, वो दांतों को साफ करने में काम आती हैं। प्योरीफाइज एयर, अब जो हवा है उसको भी नीम ट्री जो है बहुत ज्यादा साफ करता है। नेक्स्ट है let us think and reflect. First, you just read about the neem tree, write any two facts that surprised you the most. तो देखिए आपने नीम ट्री के बारे में पढ़ लिया है, अब आपको ऐसी दो बातें लिखनी है जिनको मतलब जिनको पढ़ के या जिनको सुन के आप बहुत ज्यादा सरप्राइज हुए हो नीम ट्री के बारे में, ठीक है। तो फर्स्ट आप लिख दो, neem leaves, bark, flowers, fruits and even roots can be used to make medicine to cure many diseases. तो बच्चों मुझे ये पढ़ के हैरानी हुई कि नीम ट्री की जो पत्तियां हैं, बार्क है, फ्लावर्स हैं, फ्रूट्स हैं और उनकी जड़ें भी, ये सब क्या है, ये सारी चीज़ें जो हैं ये दवाइयों को, मतलब बहुत तरह की बीमारियां होती हैं उनको उनकी दवाई बनाने के लिए इस्तेमाल होती हैं ये सारी चीज़ें, ठीक है। सेकेंड बात क्या है, neem seed powder protects the crop from insects. अब नीम सीड का जो पाउडर होता है वो क्या करता है, वो जो फसल होती है उसको इंसेक्ट्स से बचाता है। तो ये बात भी मुझे बहुत ज़्यादा सरप्राइज्ड करी थी, ठीक है। अब सेकंड है कंप्लीट the following sentences. यहाँ पे आपको सेंटेंसेस को कंप्लीट करना है। तो आपका फर्स्ट सॉरी ए सेंटेंस हो जाएगा, the old man asked Ambar to call him Neem Baba because he considered himself as old and wise as a grandfather. तो ओल्ड मैन ने क्या करा था, उसने अंबर को बोला था कि वो उसको neem baba कहे। क्यों? क्योंकि वो अपने आप को बहुत ज्यादा ओल्ड समझता था और क्या समझता था, एकदम दादाजी की तरह अकलमंद। फिर बी है, neem seed powder protects crop from termites and other insects. तो बच्चों नीम सीड पाउडर क्या किससे प्रोटेक्ट करता है, क्रॉप को जो है वो टर्माइट से और तरह तरह के जो अलग टाइप के इंसेक्ट्स होते हैं उनसे प्रोटेक्ट करता है। सी हो जाएगा, mixing neem powder in water is a cost effective method to stop mosquitoes from breeding in stagnant water. तो देखिए बच्चों, जब हम नीम सीड पाउडर को मिक्स कर देते हैं पानी के साथ तो ये क्या हो जाता है, इससे ये एक कॉस्ट इफेक्टिव मेथड है, मतलब बहुत ही कम पैसों वाला ये ऐसा मेथड है जिससे हम मॉस्किटोज की ब्रीडिंग को रोक लेते हैं। फिर डी हो जाएगा, one reason why doctors advise us to use neem leaves for someone suffering from measles is because neem leaves have chemical properties that destroy germs and provide comfort from itching. तो देखिए बच्चों, डॉक्टर्स हमें इचिंग में क्यों यू, क्यों नीम ट्री को यूज करने के लिए बोलते हैं, नीम की जो पत्तियां होती हैं उनको क्यों यूज करने के लिए बोलते हैं, क्योंकि उनके अंदर क्या है, केमिकल प्रॉपर्टीज होती हैं जो जर्म्स को क्या कर देती हैं, खत्म कर देती हैं। और जब जर्म्स खत्म हो जाएंगे तो हमें इचिंग में कंफर्ट हो जाएगा, मतलब हमारी इचिंग जो है वो खत्म हो जाएगी। तो बच्चों इचिंग किसे कहते हैं हम, इचिंग हम कहते हैं खुजाने को, ठीक है। फिर थर्ड है, why can Neem Baba not remember the year when he was born. तो neem baba को वो साल क्यों नहीं याद आ रहा था जिस साल वो पैदा हुए थे। तो आप इसका आंसर लिख दो, he can not remember because he was born millions of years ago. तो बच्चों ने इसलिए याद नहीं आ रहा था, क्यों? क्योंकि वो बहुत सालों पहले पैदा हुए थे, मिलियंस ऑफ ईयर्स अगो पहले पहला sorry millions of years ago पहले पैदा हुए थे, ठीक है। फिर फोर्थ है, which parts of the neem tree are used to make medicine. तो दवाइयां बनाने के लिए नीम ट्री के कौन कौन से पार्ट्स यूज होते हैं, तो आप लिख दो, the parts of the neem tree used to make medicine are leaves, bark, flowers, fruits and even roots. Next है, let us learn study these words from the text. तो देखिए बच्चों, यहाँ पे ना आपको कुछ वर्ड्स दिए गए हैं, कौन कौन से, something, well known, childhood, neem oil, grandmother, well trained, cleanliness parting, seed powder, thought provoking. ठीक है, put the compound words given above in the in their tree. These words are known as compound words. तो बच्चे सारे वर्ड्स क्या हैं, ये कंपाउंड वर्ड्स हैं। There are three types of compound words based on how the words are separated. अब देखिए बच्चों, कंपाउंड वर्ड्स कैसे होते हैं, तीन टाइप के होते हैं। Open compound words, spaces between the words. तो देखिए बच्चों, ओपन कंपाउंड वर्ड में क्या होता है, जो वर्ड्स होते हैं उनके बीच में जगह होती है, स्पेस होता है। जैसे एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, well known, neem oil, well trained, seed powder. ठीक है, फिर है क्लोज्ड कंपाउंड वर्ड। अब ऐसे वर्ड्स जिनमें कोई भी स्पेस नहीं होता, जैसे समथिंग, चाइल्डहुड, ग्रैंड मदर, है ना। फिर है हाइफिनेटेड कंपाउंड वर्ड्स। अब क्या होता है, इसमें हाइफन होता है बीच में, मतलब बीच में छोटी सी पतली सी क्या होती है बच्चों, डंडी होती है। ओके, अब देखिए कौन कौन से हो गए, वो हो गया थॉट प्रोवोकिंग, क्लीनलीनेस, पार्टिंग। ठीक है, अब आपको क्या करना है, आपको ये जो इनके ट्रीज दिए गए हैं ना, इन ट्रीज के अंदर इन सही कंपाउंड वर्ड्स को डालना है, ऐड करना है। ठीक है, तो देखिए ओपन कंपाउंड वर्ड्स आप लिख दो, neem oil, well known, well trained, seed powder. Closed compound words में आप लिख दो समथिंग, चाइल्डहुड, ग्रैंड मदर। फिर आप उसमें लिख दो हाइफिनेटेड कंपाउंड वर्ड्स में आप लिख दो क्लीनलीनेस, पार्टिंग, थॉट प्रोवोकिंग। अब देखिए बच्चों, सेकंड है words that tell us what a person is doing are called verbs. तो देखिए बच्चों, ऐसे वर्ड्स जो हमें ये बताएं कि कोई इंसान क्या कर रहा है, तो उनको हम क्या कहते हैं, उनको हम वर्ब्स कहते हैं। In in the table given below, match the verbs in the first column showing action in the present to the verbs in the second column showing action in the past. Make a sentence with any one form of the verb, one has been done for you. तो देखिए बच्चों, वर्ब्स की ना यहाँ पे आपको प्रेजेंट फॉर्म भी दी गई है और पास्ट फॉर्म भी दी गई है। ठीक है, आपको क्या करना है, आपको प्रेजेंट फॉर्म को पास्ट फॉर्म से मैच करना है और फिर जो आपके पास वर्ब की प्रेजेंट फॉर्म और पास्ट फॉर्म होगी ना, उन दोनों में से किसी एक का यूज करके आपको सेंटेंस को फॉर्म करना है। तो देखिए बच्चों, बिकम का बिकम का पास्ट फॉर्म क्या हो जाएगा, बिकेम। ओके, तो इससे आप सेंटेंस बना दोगे, I want to become a teacher when I grow up. मैं टीचर बनना चाहती हूँ जब मैं बड़ी हो जाऊँ। तो यहाँ पे हमने किससे वर्ड बनाया, सेंटेंस बनाया बच्चों, बिकम से। फिर सेकंड है फाइंड, इसका पास्ट फॉर्म हो जाएगा फाउंड। ओके, अब आप फाउंड से सेंटेंस बना दो, she found the lost notebook. उसकी जो किताब, उसकी जो कॉपी खो गई थी वो उसको मिल गई है। फिर थर्ड है मेक, इसका पास्ट फॉर्म हो जाएगा बच्चों मेड। ठीक है, अब आप मेड से सेंटेंस बना दोगे, she made a beautiful painting, उसने ब्यूटीफुल पेंटिंग बनाई है। फिर फोर्थ है डिस्कवर, इसका पास्ट फॉर्म होगा डिस्कवर्ड। आप डिस्कवर्ड से सेंटेंस बनाओगे, they discovered a new cafe. फिर है फिफ्थ बच्चों टेल, इसका पास्ट फॉर्म होगा टोल्ड। ठीक है, आप क्या करोगे, आप टोल्ड से सेंटेंस बनाओगे, He told me a secret. फिर है गिव, इसका पास्ट फॉर्म होगा गिव। तो बच्चों आप गिव से सेंटेंस बना दो। She gave a flower to her friend. उसने अपने फ्रेंड को या उसने अपनी फ्रेंड को क्या दिया बच्चों? फ्लावर दिया, फूल दिया, ठीक है। नेक्स्ट है Neem Baba speaks to Ambar as if he is a person. This figure of speech is called personification. Let us look at some more examples. तो तो देखिए बच्चों, neem baba ने अंबर से कैसे बात करी कि जैसे वो कोई एक पर्सन है, कोई इंसान है, ठीक है। तो इस चीज को हम क्या कहते हैं, इस चीज को, ये जो फिगर ऑफ स्पीच है इसको हम पर्सोनिफिकेशन कहते हैं। अब यहाँ पे आपको पर्सोनिफिकेशन के दो एग्जाम्पल्स दिए गए हैं। The leaves whispered in the wind, the flowers danced merrily in the breeze. तो देखिए फर्स्ट का क्या मतलब है, फर्स्ट का अगर हम हिंदी देखें तो इसका मतलब यह है कि जो पत्तियां हैं उन्होंने क्या करा, उन्होंने विंड के कान में कुछ बोला, ठीक है, धीरे से कुछ बोला। अब सेकंड है the flowers danced merrily in the breeze. अब फ्लावर्स जो है उन्होंने क्या करा, उन्होंने बहुत ही खुशी से ब्रीज के अंदर डांस करा। Now discuss it with your classmates and teacher. अब आपको क्या करना है बच्चों, आपको इन दोनों के ना मतलब बताने हैं। तो देखो, the leaves whispered in the wind. This means that when the wind blew, the leaves made a soft rustling sound as if they were quietly talking to each other. तो देखिए बच्चों, जब हवा चलती है तो जब हवा चलती है तो उसके चलने से जो पत्तियां हैं वो उड़ रही हैं और बहुत ही हल्की हल्की सी उनकी उड़ने की आवाज़ आ रही है। अब जब वो आवाज़ आ रही है तो उसको सुन के ऐसा लग रहा है कि ये हल्के हल्के आपस में बात कर रही हैं, ठीक है। फिर है second, the flowers danced merrily in the breeze. आप लिखोगे this means that the flowers were moving happily in the wind as if they were dancing. तो इसका क्या मतलब हो गया, इसका मतलब ये हो गया कि फ्लावर्स जो है वो विंड में, हवा में हैप्पीली क्या कर रहे हैं, मूव कर रहे हैं, खुशी खुशी से मूव कर रहे हैं और ऐसा लग रहा है कि जैसे वो डांस कर रहे हो, ठीक है। अब नेक्स्ट है let us listen. तो देखिए बच्चों, यहाँ पे आपको पेज नंबर एक सौ एक पे एक ट्रांसक्रिप्ट दिया गया है, ठीक है। उसको पढ़ने के बाद यहाँ पे आपको बताना है कि कौन से सेंटेंसेस ट्रू हैं और कौन से फॉल्स हैं। तो बच्चों ट्रांसक्रिप्ट को तो आप खुद से पढ़ लीजिएगा, मैं आपको बता देती हूँ कौन से सेंटेंसेस ट्रू हैं और कौन से फॉल्स हैं। ए है the mother was surprised to know that Peepal Baba had planted trees all over the country. तो मदर जो है वो ये सुन के बहुत सरप्राइज्ड हो गई कि पीपल बाबा ने क्या करा है, पूरी कंट्री के अंदर बहुत सारे पेड़ों को लगाया है। तो बच्चों ये स्टेटमेंट ट्रू है, ये सच है, ठीक है। बी है the mother dislike the work being done by Peepal Baba. तो ये बच्चों ये स्टेटमेंट फॉल्स है। मम्मा को तो क्या पसंद आया था, उन्हें काम पसंद आया था पीपल बाबा का। फिर सी है the mother wanted to know more about Peepal Baba. तो ममा जो थी, मदर जो थी, वो पीपल बाबा के बारे में और जानना चाहती थी। तो ये स्टेटमेंट बच्चों ट्रू है। डी है the boy decided to take care of trees by listening to Peepal Baba's journey. अब जो लड़का था उसने क्या करा, उसने पेड़ों की देखभाल के लिए फैसला करा। किसकी बात सुन के? पीपल बाबा की बात सुन के, पीपल बाबा की जर्नी के जर्नी सुन के, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट बच्चों ट्रू है। अब ई है the boy was worried about what his teacher had told him. अब जो बच्चा है वो इस बात के लिए बहुत ज्यादा परेशान था जो उसकी टीचर ने उसको बताया था। तो ये बच्चों स्टेटमेंट फॉल्स है। अब let us speak, इसको आप छोड़ दो, इसमें आपको एज सच कुछ नहीं करना। अब आ जाओ आप let us right पे। तो देखिए बच्चों आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको ना किसी ट्री के बारे में लिखना है, ओके। तो यहाँ पे आपको कुछ हिंट्स दिए गए हैं, जैसे आपको आप इसमें बता सकते हो पैराग्राफ में कि वो ट्री कहाँ पर है, ठीक है। आपको आप ये बता सकते हो कि वो कैसा लगता है, उसकी हाइट कैसी है, ट्री ट्रंक कैसा है, पत्तियां कैसी हैं, फ्लावर्स कैसे हैं, ठीक है। फिर आप ये लिख सकते हो कि आपको वो क्यों पसंद है, ठीक है। फिर आपको क्या करना है, आपको उसको एक पैरा जो आपका पैराग्राफ है ना उसको आपको बच्चों टाइटल भी देना है, नाम भी देना है, ठीक है। तो देखो हम लिखेंगे the banyan tree. There is a banyan tree near my house on the road side. तो रोड साइड पर मेरे घर के पास क्या है, एक बनियान ट्री है। It stands tall with its thick trunk and wide spreading branches that provide shade. अब देखिए क्या है, देखिए अब ये जो ट्री है ये कैसा है, ये एकदम सीधा खड़ा हुआ है और इसका जो ट्रंक है वो कैसा है, मोटा है। The roots hanging from its branches give it a unique look. अब देखिए इसकी जो ब्रांचेस हैं वो क्या है, वो लटक रही हैं। तो सॉरी, इसकी जो बच्चों क्या है, रूट्स हैं, जो जड़ें हैं वो क्या है, वो ऊपर से लटक रही हैं ब्रांचेस से, ठीक है। और वो क्या दे रही है, यूनिक लुक दे रही है। तो देखिए बच्चों जो बनियान ट्री होता है ना उसकी जो रूट्स हैं वो नीचे नहीं होती, उसकी रूट्स जो है वो ब्रांचेस पे लटक लटकी हुई होती हैं। Its leaves are large and green. इसकी जो पत्तियां हैं वो बहुत बड़ी बड़ी और हरे रंग की हैं। I like the banyan tree because I swing on its branches. तो मुझे बनियान ट्री क्यों पसंद है, क्योंकि मैं इसकी जो ब्रांचेस हैं उस पर झूला झूलती हूँ। It also has medicinal properties. और इसमें क्या है बच्चों, मेडिसिनल प्रॉपर्टीज भी है, मतलब बनियान ट्री जो है वो भी बीमारियों को ठीक करने में काम आता है। The life span of banyan tree is two hundred to five hundred years. तो बच्चों देखिए लाइफ स्पैन क्या है बनियान ट्री का, दो सौ से पाँच सौ साल तक। अब है let us explore. तो देखिए बच्चों नीम जो है उसको हम डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेज में अलग अलग तरीके से बोलते हैं। तो अब आपको क्या दिया गया है, यहाँ पे आपको नीम के डिफरेंट नाम्स दिए गए हैं और आपको बताना है कि ये जो नाम है ये किन इंडियन लैंग्वेजेस में इनको ऐसा बोला जाता है। तो देखिए बच्चों नीम किस में बोलते हैं हम, हिंदी लैंग्वेज में बोलते हैं। नी निम किस में बोलते हैं हम, पंजाबी में। लीम्बा किस में कहते हैं हम, गुजराती में। निमोरी किसे कहते हैं बच्चों, निमोरी किस लैंग्वेज में कहते हैं हम, सिंधी में।
फिर बच्चों निम्बा माउंट किस में कहते हैं? तेलुगु में। निम्बे किस में कहते हैं? मराठी में। और नीमो किस किसे नीमो किस लैंग्वेज में कहते हैं? ओडिया में। ठीक है, आपका चैप्टर कंप्लीट होता है, इसके एक्सरसाइजेस कंप्लीट होते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और बच्चों प्लीज़ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूँ तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए।